हेलो फ्रेंड्स, Madhu's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी पालक के दाल की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मेरे घर में ये सबका फेवरेट है। तो मैंने पालक को काट लिया है। दाल बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा चने का दाल लिया है। यह दाल चने के दाल में ही अच्छा लगता है। तो ध्यान ये रहे कि दाल की मात्रा ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो मैंने एक मुट्ठी चना का दाल लिया है। अब इसमें कटा हुआ पालक डालेंगे। दो कप मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल करके तीन सीटी आने तक पकाएँगे। सर्दी स्पेशल यह पालक की दाल खाने में बहुत टेस्टी लगता है। मेरे घर में इसे नए चावल के साथ खाने में सब लोग पसंद करते हैं। यह दाल इतना टेस्टी लगता है कि इसके साथ सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो दाल अच्छी तरह पक चुका है। ध्यान ये देना है कि दाल को इतना ही पकाना है कि यह अच्छी तरह पक जाए लेकिन गले नहीं। चलिए अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तो तेल में मैंने थोड़ा सा जीरा, लहसुन, हींग और प्याज डाला है। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद इसमें मैंने डाल दिया है टमाटर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च और नमक हल्दी मैंने डाल दिया है। दाल पकाते समय भी मैंने नमक हल्दी डाला था, लेकिन वहाँ पर थोड़ा कम डाला था। तो मसाला हमारा अच्छी तरह से तैयार हो गया है। इसमें दाल को डालेंगे और पाँच मिनट तक पकाएँगे। पालक की स्वादिष्ट दाल खाने के लिए तैयार है। मुझे उम्मीद है आप सबको हमारी रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।